Hello all of you, myself Tanmay Gupta, welcome back to Chemistry Culture. I hope you all are doing really very well. So कैसे हैं आप लोग? I hope सब लोग अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ रहे होंगे और chemistry culture के जितने भी लेक्चर्स हैं प्रेजेंट इस चैनल पे आप सबको पसंद आ रहे होंगे, समझ आ रहे होंगे और आप सब उनसे कुछ नया और अच्छा सीख पा रहे होंगे। तो आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं और मैं बताना चाहूंगा आज के लेक्चर में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं। आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं प्रिपरेशन ऑफ haloarenes की। Preparation of haloalkanes complete हो चुका है, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट क्या पूरा ही कंप्लीट हो चुका है और आज से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं प्रिपरेशन ऑफ haloarenes की। तो कुछ मेथड्स हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले प्रिपरेशन ऑफ haloarenes में हम लोग देखेंगे कि प्रिपरेशन ऑफ haloarenes, जिसमें सबसे पहले हम लोग बनाएंगे किससे, फ्रॉम Hydrocarbons. अच्छा, haloalkanes के केस में Hydrocarbons हम लोगों ने लिए थे एल्केन, एल्कीन, एल्काइन, ये सब, ठीक है। But in the case of haloarenes hydrocarbons हमारा मेनली क्या होगा, बेंजीन रिंग, बेंजीन रिंग, ठीक है ना। तो बेंजीन से हम लोग देखते हैं किस तरीके से हम लोग फॉर्मेशन करते हैं किसी भी सॉरी किसी भी haloarenes की, ठीक है। तो सबसे पहले इस रिएक्शन में क्या होगा कि जो हमारा बेंजीन है, benzene that undergoes the electrophilic aromatic substitution reaction, लिख देता हूं यहां पे मैं, electrophilic aromatic substitution reaction, substitution reaction with किसके साथ, हमारे हेलोजन्स के साथ। हेलोजन्स हमारे क्या क्या, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन। फ्लोरीन की बात हम लोग नहीं करते हैं, वो मैं अभी बताऊंगा कि फ्लोरीन की बात यहां पे हम लोग क्यों नहीं करते हैं, ठीक है ना। तो electrophilic aromatic substitution reaction के थ्रू हम लोग हेलो haloarenes की फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। और यहां पे हमारा रिएजेंट क्या होगा, reagent in the presence of, ठीक है ना, किसकी प्रेजेंस में हम लोग रिएक्शन कराएंगे ये, कोई भी हमारे लुईस एसिड की प्रेजेंस में, किसी भी हमारे लुईस एसिड की प्रेजेंस में हम लोग इसकी रिएक्शन कराएंगे। अब हमारे लुईस एसिड क्या होते हैं, वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं, ठीक है ना, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं। नोट्स की चिंता मत करिए, नोट्स मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा पीडीएफ फॉर्म में भी और वीडियो के अंदर भी आपको मिल जाएंगे नोट्स एट the end, ठीक है। तो उसकी चिंता मत करिए, आप अभी एक कॉपी और पेन लेके इसको थोड़ा थोड़ा नोट करते रहिए, जिससे आपको रिवाइज करने में थोड़ा आसान रहेगा और नोट्स आपके और बेटर आप कर सकते हो अगर यहां से भी नोट करते जाओगे, ठीक है ना। तो देखो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं हमारे लुईस एसिड। अब इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं लुईस एसिड हमारे, तो वो किस तरीके से हमारा रिएक्शन को प्रोसीड कराते हैं उस चीज को हम लोग मैकेनिज्म में समझेंगे, ठीक है ना। अब बात करते हैं हमारे लुईस एसिड कौन कौन से हो सकते हैं, क्या क्या हम लोग ले सकते हैं। तो हम लोग ले सकते हैं जैसे F E C L three हो गया, F E B R three हो गया, ठीक है, A L C L three हो गया, A L B R three हो गया, F E C L two हो गया, sorry F E C L two हो गया, F E B R two हो गया, ठीक है ना, और क्या हो गया, Z N C L two हो गया, Z N B R two हो गया। ये सम, ये सारे हमारे लुईस एसिड है which are electron deficient, electrons की कमी है इनमें, ठीक है ना, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है ये सारी स्पेसीज, ठीक है। बी एफ थ्री हो गया, ये सारे स्पेसीज हो गए, कुछ भी ले सकते हैं इनमें से हम लोग, ठीक है। तो किसी एक पर्टिकुलर चीज को, अच्छा हाँ एक चीज मैं और यहाँ पे बता दूं कि आप बाकी सारे तो लोगे कोई दिक्कत नहीं है, बट जब A L C L three और A L B R three लोगे ना, तो ये हमारे एनहाइड्रस कंडीशन में होंगे। एनहाइड्रस कंडीशन में, एनहाइड्रस कंडीशन मतलब लैक ऑफ वाटर, ठीक है ना, absence of water, water moisture नहीं होगा इनमें, एनहाइड्रस की कंडीशन होगी A L C L three और A L B R three के साथ। ओके, इतनी चीज आपको क्लियर हुई, ठीक है। Electrophilic Aromatic Substitution होगा विद क्लोरीन, ब्रोमीन और iodine in the presence of any Lewis acid, इनमें से कोई भी हम लोग ले सकते हैं। नाउ अब हम लोग बात करते हैं रिएक्शन में, रिएक्शन की, रिएक्शन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। तो देखो भाई ये रिएक्शन कैसे होगी। देखो अब ये है हमारा बेंजीन, अब इसको क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन किसी की भी किसी से भी रिएक्शन कराएंगे हम लोग, ठीक है। और रिएक्शन के टाइम पे जो हमारा रिएजेंट होगा वो हम लोग कोई भी लुईस एसिड ले लेंगे, F E C L three ले लो, F E B R three, F E C L two, F E B R two, Z N C L three, Z N C L Z N B R two, ठीक है ना, कुछ भी ले सकते हो, मैंने अभी बताए थे सारे, उनमें से कुछ भी ले लो। तो क्या होगा यहाँ पे कि ये जो क्लोरीन है एक, वो यहां से निकल के इस पे लग जाएगा जाके, ठीक है।
और जो ये बचा हुआ क्लोरीन होगा, जो ये बचा हुआ क्लोरीन होगा वो यहां पे जो हाइड्रोजन होगा उस हाइड्रोजन के साथ मिलके H C L का फॉर्मेशन करेगा, H C L का फॉर्मेशन कर लेगा, ठीक है। इतनी चीज क्लियर हुई, इतनी चीज क्लियर हुई कि किस तरीके से होगा ये, ओके, ठीक है, इतनी चीज क्लियर हो गई। नाउ अब हम लोग इसकी मैकेनिज्म के ऊपर बढ़ते हैं कि ये होता किस तरीके से। ये तो हम लोगों ने समझ लिया कि यहाँ पे किसी भी बेंजीन हम लोग लेंगे, हाइड्रोकार्बन से अगर हम लोग प्रिपरेशन करा रहे हैं तो बेंजीन लेंगे, बेंजीन से हम हेलोजन्स की रिएक्शन कराएंगे, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन की, not fluorine, वो मैं बताऊंगा क्यों, ठीक है। In the presence of any Lewis acid, in the presence of any Lewis acid, ठीक है, और उस लुईस एसिड की प्रेजेंस में हमारा हेलो एरीन बनके तैयार हो जाएगा, हेलो एरीन बनके तैयार हो जाएगा विद H C L, ठीक। अब हेलो एरीन्स देखो, मैं हेलो एरीन्स मैं पहले भी पिछले लेक्चर्स में बता चुका हूं, जब मैंने इंट्रोडक्शन लिया था तो हेलो एरीन्स मैंने बताया था कि ये जो है ना बेंजीन के ऊपर, बेंजीन से डायरेक्टली अटैच्ड हेलोजन, हेलोजन को हम लोग X से डिनोट करते हैं, बेंजीन से directly attached halogen is called haloarenes, ठीक है। ऐसा अगर कुछ है सी एच टू एक्स इस टाइप का, तो ये हेलो एरीन नहीं है, ये हेलो एल्कीन, हेलो एल्केन के ही आ, उसमें लिया जाएगा, ठीक है ना, ये हेलो एल्केन के ही अंडर आएगा। लेकिन अगर डायरेक्टली बेंजीन से हमारा हेलोजन अटैच्ड है तो वो हेलो एरीन की अंडर आएगा, ठीक। अब इतना तो हो गया, ये तो हमको पता चल गया कि किस तरीके से रिएक्शन प्रोसीड करेगी, किस तरीके से रिएक्शन होगी। बट अब हम लोगों को देखना है इसकी मैकेनिज्म कि भैया किस तरीके से मैकेनिज्म होती है इस चीज की, ठीक है, ओके। मैकेनिज्म की बात करें तो उससे पहले हम लोग पहले ऊपर रिएक्शन लिख लेते हैं छोटी सी, जिससे हम लोगों को कोई कंफ्यूजन ना रहे। बेंजीन विद क्लोरीन बनाएगा क्या हमारा haloarene, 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 okay. In the presence of any Lewis acid, यहां पे हम लोग F E C L three की प्रेजेंस कंसीडर कर रहे हैं, ठीक है। अब हम लोग मैकेनिज्म की बात करते हैं, अब हम लोग मैकेनिज्म की बात करते हैं। स्टेप फर्स्ट, मैकेनिज्म का स्टेप फर्स्ट क्या होगा, ये जो क्लोरीन है, जो हमारा क्लोरीन है वो F E C L three के साथ रिएक्ट करेगा, F E C L three के साथ रिएक्ट करेगा। अब मैंने क्या बताया था कि ये जो F E C L three हम लोगों ने ले रखा है, it is an Lewis acid, it is an Lewis acid which accepts the lone pair of electron. ये कंसेप्ट भी आप लोगों ने पढ़ा होगा कि Lewis acid lone pair of electron को एक्सेप्ट करते हैं, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट करते हैं यहाँ पे, यानी यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं ये, ठीक है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं। तो भैया इलेक्ट्रॉन्स की है इनमें कमी, ढक्कन ना गिरे तो कैसे चले काम है। तो यहाँ पे क्या है, इलेक्ट्रॉन्स की कमी है। अब इलेक्ट्रॉन्स की कमी पूरी कैसे होगी, देखो ये हमारा क्लोरीन है, ठीक है, ये हमारा क्लोरीन है। अब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स की कमी, इसको चाहिए इलेक्ट्रॉन, यानी Cl minus जो होगा टूटेगा और Cl minus इसके साथ अटैच होगा जाके, ठीक है, ओके, Cl minus उसके साथ अटैच हो जाएगा जाके, तो बनेगा क्या, देखो यहां पे फॉर्मेशन क्या होगी, ये इसके साथ चला गया तो यहां पे F E C L four minus, F E C L four minus, Cl minus इसके साथ चला गया तो F E C L four minus बन गया, और ये जो है ना वो Cl plus हमारे पास आ गया, ठीक। इतनी चीज क्लियर हो गई, इतनी चीज क्लियर हुई। अब क्या होगा, स्टेप टू की बात देखते हैं हम। ये स्टेप वन हमारा हो गया, अब स्टेप टू क्या होगा, स्टेप टू में जो हमारा बेंजीन है वो रिएक्ट करेगा, जो हमारा ये बेंजीन है वो रिएक्ट करेगा Cl plus के साथ, Cl plus के साथ। अब यहां पे होगा क्या, यहां पे होगा, यहां पे है Cl plus. अब ये जब इसके पास आएगा तो भैया ये एक बॉन्ड इधर टूटेगा, पाई बॉन्ड है, मनचला बॉन्ड होता है ये, बड़ा ही बेहतरीन, इधर उधर ताकता झांकता रहता है, जो इसको मिलेगा पकड़ लेगा, ठीक है ना। तो ये टूटा बॉन्ड, अब ये जब जब ये बॉन्ड टूटेगा तो यहाँ पे माइनस चार्ज आएगा, यहाँ पे प्लस चार्ज आएगा, ठीक है, ओके। तो जब ये माइनस प्लस चार्जेस आए तो जैसे यहाँ पे माइनस चार्ज आया, जैसे ही यहाँ पे माइनस चार्ज आया इस पोजीशन पे, ये क्लोरीन Cl positive यहाँ पे अटैच हो गया आके, ठीक है। तो हमारा कुछ इस तरीके से बन जाएगा, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज और ये Cl और हमारा ये बॉन्ड्स, ठीक, इस तरीके से कुछ बन गया। अब यहां पे क्या होगा, यहां पे होगा रेजोनेंस। रेजोनेंस बड़ी बेहतरीन चीज हम सबने पढ़ी हुई है। यहां पे पॉजिटिव चार्ज है, ये बॉन्ड इधर जाएगा, ठीक है, ये बॉन्ड इधर आया तो क्या बना, अगली चीज देखो, ये बॉन्ड इधर आया तो ये ऐसे आ गया, ये ऐसे, ये Cl यहाँ पे लग गया और पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे आ गया। अब पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे आया तो ये फिर इस तरीके से घूमेगा, ठीक, फिर इस तरीके से घूमेगा और बनाएगा हमारा एक और structure which is like this. यहां पे बॉन्ड, यहां पे बॉन्ड, ये Cl और ये पॉजिटिव चार्ज इस पोजीशन पे आ गया। अब ध्यान से देखो, अगर इसका हम लोग रेजोनेंस हाइब्रिड स्ट्रक्चर बनाते हैं, देखो resonance hybrid structure, resonance hybrid hybrid structure इन तीनों स्ट्रक्चर्स का एक कॉमन स्ट्रक्चर होता है, जिस स्ट्रक्चर में इन तीनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स की क्वालिटीज होती हैं, ठीक है ना, प्रॉपर्टीज होती हैं, और सबसे ज्यादा स्टेबल स्ट्रक्चर होता है हमारा रेजोनेंस हाइब्रिड। तो क्या होगा जब हम लोग रेजोनेंस हाइब्रिड बनाएंगे तो देखो क्लोरीन तो यहां लगा हुआ है, ठीक। अब पॉजिटिव चार्ज चार्जेस कौन कौन सी पोजीशन पे आ रहे हैं, एक तो इस पोजीशन पे आ रहा है, एक इस पोजीशन पे आ रहा है और एक इस पोजीशन पे आ रहा है। तो पॉजिटिव चार्ज की पोजीशन हम लोग देखते हैं, लिख लेते हैं कि कौन कौन किस किस पोजीशन पे हमारा पॉजिटिव चार्ज आ रहा है, इस पोजीशन पे, इस पोजीशन पे, इस पोजीशन पे। अब हम लोगों ने डेल्टा क्यों लिया, यहां पे देखो इन तीनों का जो स्ट्रक्चर है, उन तीनों का स्ट्रक्चर एक साथ लिखा जा रहा है। तो भैया ये जो पॉजिटिव चार्ज होगा वो पूरी बेंजीन रिंग में डिस्ट्रीब्यूटेड रहेगा, इसलिए थोड़ा थोड़ा बट जाएगा, इसलिए डेल्टा की फॉर्म में लिख दिया हमने। अब बॉन्ड्स जो है हमारे डबल बॉन्ड्स वो किस किस पोजीशन पे, इस पे है, ठीक है, इस पे, इस पे भी है, ठीक, इस वाली पोजीशन पे भी है और इस वाली पोजीशन पे भी है। तो इन चार पोजीशंस पे हमारे डबल बॉन्ड है। ये हमारा रेजोनेंस हाइब्रिड स्ट्रक्चर है, ठीक है, जो कि सबसे ज्यादा स्टेबल स्ट्रक्चर होता है। I hope आपको दिख रहा हो, इतना नीचे दिख रहा होगा I think, ठीक है, ओके। अब इस चीज की तो बात हो गई। Now we move to step number third. Step number third में क्या होगा, जो ये स्ट्रक्चर बना है ना, इसी से हम लोग दिखाते हैं कि स्टेप नंबर थर्ड में किस तरीके से रिएक्शन प्रोसीड करेगी। यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज, ठीक है ना, अब हर हर पोजीशन पे पॉजिटिव चार्ज दिखाएंगे तो हम लोगों के लिए एडिशन करना मुश्किल हो जाएगा ना भाई, ठीक है। इस पोजीशन पे पॉजिटिव चार्ज, ये डबल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड और ये क्लोरीन, ठीक है। अब जो यहाँ पे हमारा F E C L four minus बना था, ये ये थर्ड स्टेप में हमारी F E C L four minus से ही रिएक्शन होगी, F E C L four minus से रिएक्शन होगी। अब देखो यहाँ पे जो Cl minus है ना, इसके अंदर Cl minus है, ठीक है, F E C L three था, Cl minus गया इसके अंदर तो F E C L four minus बना, तो it has Cl minus ion. अब यहाँ पे देखो हाइड्रोजन लगा हुआ है, वो मैंने दिखाया नहीं है, लेकिन आप लोग देख सकते हो कार्बन की वैलेंसी चार होती है, तीन नहीं, एक दो तीन चार, अब जाके कंप्लीट हुई, यानी हाइड्रोजन था यहाँ पे। अब ये जो Cl minus ion है वो इस हाइड्रोजन को लेके निकल लेगा। इस Cl ने इस हाइड्रोजन को देखा और इस हाइड्रोजन ने Cl को देखा, दोनों को हुई मोहब्बत, और एक Cl minus यहां से लेके हाइड्रोजन को निकल गया। ठीक, अब हाइड्रोजन यहां से जाएगा तो क्या होगा, यहाँ पे माइनस निगेटिव चार्ज आएगा, H positive जा रहा है, H positive जा रहा है तो निगेटिव चार्ज आ जाएगा। ठीक है, H positive जा रहा है तो निगेटिव चार्ज आ जाएगा, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज, यहाँ पे निगेटिव चार्ज, और ये Cl। अब ये पॉजिटिव निगेटिव चार्ज मिलके क्या करेंगे, ये पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज मिलके यहाँ पे एक बॉन्ड का फॉर्मेशन कर लेंगे और ये हमारा हेलो एल्केन हेलो एरीन की फॉर्मेशन हो जाएगी। ठीक है, अब देखो वहां पे क्या था, ये मिल रहा था प्रोडक्ट हमको जो कि मिल गया, H C L मिल रहा था जो कि हम लोगों को मिल गया यहाँ पे H C L, ठीक है, प्लस H C L products मिल गए। ये थी हमारी इस रिएक्शन की मैकेनिज्म, ठीक है ना, इस रिएक्शन को जिस तरीके से प्रोसीड होती है, ये जिस तरीके से हमको समझना होता है, तो ये कुछ वे था उस मैकेनिज्म का। ठीक है, ओके, इतनी चीज क्लियर हुई। अगर इतनी चीज क्लियर हो गई है आपको तो अच्छा आपके माइंड में एक और चीज आनी चाहिए, भैया हम लोगों ने रिएक्शन तो सिर्फ बेंजीन के साथ कराई, what if अगर इस पे कोई ग्रुप लगा हो, जैसे सी एच थ्री लगा दिया हमने यहाँ पे, ग्रुप लग गया। अब किस तरीके से एडिशन होगा क्लोरीन का, अब किस तरीके से एडिशन होगा क्लोरीन का, भाई ये तो हम लोगों ने सोचा ही नहीं, किसी के माइंड में आया भी नहीं क्वेश्चन। देखो भैया क्वेश्चन बनने जरूरी है आपके माइंड में, आपके माइंड में क्वेश्चंस क्रिएट होने चाहिए कि भैया अगर ऐसा है तो ऐसा क्यों नहीं हुआ, अगर ऐसा हो जाता तो क्या होता, अगर ऐसा हो जाता तो क्या होता। तो ये चीजें आपके माइंड में आनी चाहिए, तभी आप ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में अपने टीचर से क्वेश्चन कर पाओगे, आप ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को और डीपली समझ पाओगे, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे एक क्वेश्चन आया कि यहाँ पे कोई ग्रुप लगा हो तो क्या होगा। अब ग्रुप किस टाइप से लगाओ, देखो मैकेनिज्म अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना हो तो ले लो, मैं रफ कर रहा हूं, उसके बाद अगली चीज बताऊंगा, ठीक है। ओके, इतनी चीज क्लियर हो गई, ठीक है। नाउ देखो यहां पे अगर कोई ग्रुप लगा हो, अब ग्रुप दो तरीके के हो सकते हैं, या तो ग्रुप होगा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप जो कि इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेगा, या होगा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। दो तरीके के ग्रुप्स लग सकते हैं, तो दोनों तरीके के ग्रुप्स के हिसाब से हम लोग समझेंगे कि क्या क्या प्रोडक्ट बन सकते हैं। अब यहां पे क्या है, जो हमारा मिथाइल ग्रुप है, it is an electro sorry methyl group है हमारा, यानी एल्काइल ग्रुप है। और एल्काइल ग्रुप क्या होते हैं, हमारे इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स होते हैं। Alkyl groups are electron donating groups, ठीक है। अब इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है तो क्या होगा, यहां पे देखो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है भाई, तो ये इलेक्ट्रॉन यहां पे डोनेट करेगा। मैं अच्छे से बना देता हूं बड़ा बड़ा, जिससे आपको क्लियरली समझ आए, ठीक है। C H three, it is an alkyl groups. अब सी एच थ्री की जगह कोई भी ले सकते हो, सी टू एच फाइव ले सकते हो, सी थ्री एच सेवन ले सकते हो, कुछ भी हो सकता है, ठीक है ना। मैं बेसिक ग्रुप ले रहा हूं, एल्काइल ग्रुप, ठीक है। अब ये है electron donating group. Electron donating group है तो इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा इस तरीके से। अब यहां से इलेक्ट्रॉन डोनेट हुआ तो ये बॉन्ड टूटेगा, इधर आएगा। तो यहां पे रेजोनेंस स्ट्रक्चर हम लोग फॉर्म करते हैं, जो कि आपको देखने जरूरी है, ठीक है, ठीक है। अब क्या होगा, अब यहां पे इस तरीके से यहां पे माइनस चार्ज आया, ठीक, ये बॉन्ड था, ये बॉन्ड था और ये सी एच थ्री, ठीक है। अब ये बॉन्ड था, क्या होगा, ये चीज यहां पे आएगी और ये वाला बॉन्ड टूट के इधर आएगा, ठीक है। तो क्या होगा, देखो क्या होगा यहां पे, क्या होगा, ठीक है। अब यहां पे निगेटिव चार्ज आएगा, डबल बॉन्ड यहां पे, यहां पे और ये सी एच थ्री। अब क्या होगा, ये इस तरफ जाएगा और ये निगेटिव चार्ज इस तरफ जाएगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ये निगेटिव चार्ज यहां पे आ गया, ये बॉन्ड यहां, ये बॉन्ड यहां और ये सी एच थ्री, ठीक है। अब ये निगेटिव चार्ज फिर से यहां से उठ के ऐसे जाएगा और ये उधर तरफ, ठीक है। तो बेसिकली कहने का मतलब क्या है मेरा यहां पे कि निगेटिव चार्जेस देखो कहां कहां पे आ रहे हैं। एक तो ऑर्थो पोजीशन पे आ रहा है निगेटिव चार्ज और एक हमारा पैरा पोजीशन पे आ रहा है निगेटिव चार्ज, और ये भी ऑर्थो पोजीशन है हमारी, ठीक है। ऑर्थो पोजीशन और पैरा पोजीशन पे आ रहा है in the case of electron donating groups negative charge, ठीक है, निगेटिव चार्ज। और हमने अभी मैकेनिज्म में देखा था लास्ट स्टेप में हमारा एडिशन हो रहा था Cl plus का, हो रहा था ना, मतलब कि सब्स्टिट्यूशन हो रहा था, ठीक है। अब क्या होगा यहां पे, अगर ये चीज सी एच थ्री है और ये C L two के साथ रिएक्शन हो रही है in the presence of F E C L three और एनी लुईस एसिड, तो होगा क्या, या तो हमारा क्लोरीन जो है वो आएगा इसके ऑर्थो पोजीशन पे या फिर आएगा इसके पैरा पोजीशन पे, या तो आएगा इसके पैरा पोजीशन पे। In the case of electron donating group, in the case of electron donating group या तो हमारा हेलोजन वो ऑर्थो ग्रुप पे अटैच होगा या पैरा पे, मतलब होगा बेसिकली दोनों पे, दोनों प्रोडक्ट फॉर्म होंगे, ऑर्थो वाला भी और पैरा वाला भी, ठीक है। अगर यहां पे हम लोग इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप ले लेते हैं, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, ठीक है, कोई भी इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, कोई भी इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, ठीक है ना, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप के केस में हमारा हेलोजन की एडिशन सॉरी सब्स्टिट्यूशन जो होगा वो ऑलवेज ऑर्थो पोजीशन और पैरा पोजीशन पे होगा, क्योंकि ये क्या होते हैं हमारे इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स होते हैं, तो वो इलेक्ट्रॉन की जो डेंसिटी होते हैं वो बेंजीन रिंग पे बढ़ा देते हैं, और सबसे ज्यादा डेंसिटी बढ़ती है हमारी ऑर्थो और पैरा पोजीशंस पे, ये हम लोगों ने रेजोनेंस के थ्रू देख लिया, ठीक। अब अगर इसी केस में इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप हो, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप कुछ भी हो सकता है, जैसे एल्काइल ग्रुप हो सकता है, ठीक है ना, एन एच टू हो सकता है और एन आर टू हो सकता है और O minus हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है ना, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप में, ठीक है। अब अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप हुए, यहीं इसी केस में इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप हुए, अगर इसी केस में इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप हुए, जो भी हमारा प्रोडक्ट बनेगा वो मेटा पोजीशन पे हमारा क्लोरीन को या फिर हेलोजन को ऐड कराएगा, क्योंकि ये डीएक्टिवेटिंग ग्रुप्स होते हैं, electron withdrawing groups are deactivating groups, जो कि हमारे बेंजीन रिंग से इलेक्ट्रॉन्स को खींच लेते हैं, और इलेक्ट्रॉन्स को जब बेंजीन रिंग से खींचेंगे तो अगर आप लोग रेजोनेंस स्ट्रक्चर बनाओगे इसका, तो यहाँ पे plus charge sorry positive charge आ जाएगा, यहाँ पे निगेटिव चार्ज आएगा। तो यहाँ पे निगेटिव चार्ज क्या मतलब कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा होगी, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मेटा पोजीशन पे ज्यादा होगी in the case of electron withdrawing group. अब मेटा पोजीशन पे डेंसिटी ज्यादा है तो Cl plus जो आयन है वो हमारा मेटा पोजीशन पे ही जाएगा, H positive और Cl minus मिलके हमारा H C L निकल जाएगा। इतनी चीज क्लियर हुई, इतनी चीज क्लियर हुई। इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप क्या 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 हो सकते हैं? इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप हो सकते हैं सी ओ ओ एच हो गया, सी ओ ओ आर हो गया हमारा, एन ओ टू हो गया, एस ओ टू हो गया, और क्या क्या हो गया, और भी बहुत से एस ओ थ्री एच हो गया, और C O N H two हो गया, C O N H two हो गया, बहुत सारे हैं, ठीक है। कोई भी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप हो तो हेलोजन कहाँ पे अटैच होगा? मेटा पोजीशन पे। अगर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स है तो हेलोजन कहाँ पे होगा? ऑर्थो पे और पैरा पे, दोनों पे होगा, दोनों प्रोडक्ट हमारे फॉर्म होंगे, ठीक। इतनी चीज क्लियर हुई, इतनी चीज क्लियर हो गई होगी I think आपको, ठीक है। नाउ एक और चीज आप लोग देखिए यहाँ पे अच्छे से, अगर इतनी चीज क्लियर होगी ना, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप और इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, ठीक, ओके। Now हम लोगों ने देखो haloalkanes की जब फॉर्मेशन करी थी तो हम लोगों ने एन बी एस की बात करी थी, N B S N bromosuccinimide, उससे हम लोगों ने रिएक्शन कराया तो haloalkanes की फॉर्मेशन करी थी। अब haloarenes की भी फॉर्मेशन कर सकते हैं उससे, कर सकते हैं भाई, बिल्कुल कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। तो देखो क्या होगा, यहाँ पे कुछ भी ले सकते हैं हम लोग, ले लिया C H two C H three, let से ये हम लोगों ने एक एग्जांपल लिया, ठीक। अब इसमें हम लोगों ने एन बी एस की रिएक्शन कराई, एन बी एस की रिएक्शन कराई in the presence of C C L four, और उसमें भी इसके पहले वाले जो मैंने रिएक्शंस बताई हैं अभी इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स और इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स के केस में, उसमें आप लोग ध्यान रखिएगा कि ये चीज चेंज नहीं होगी भाई, ठीक है ना। यहाँ पे कुछ जो हम लोगों ने लुईस एसिड लिए थे एज अ रिएजेंट वो तो लगेंगे ही लगेंगे, ठीक है ना, उसमें कोई बदलाव नहीं होगा, उसमें कोई चेंजेस नहीं होगा, ठीक है। In the presence of C C L four. अब एन बी एस क्या होता है? एन ब्रोमोसक्सिनिमाइड, मैंने पहले भी बताया, जिन्होंने नहीं देखी है videos link is in the description, जाइए देखिए, ठीक है ना। तब भी मैं बता देता हूँ कि किस तरीके से होता है ये एन बी एस हमारा। एन बी एस हमारा कुछ इस तरीके से होता है, ब्रोमीन यहाँ पे, ये double bond oxygen, double bond oxygen, और ये यहाँ पे double bond, this this is our N bromosuccinimide, ठीक है ना, एन ब्रोमोसक्सिनिमाइड ये रहा ब्रोमीन हमारा, ठीक है। अब मैंने वहां भी उस टाइम पे भी मैंने बताया था कि अगर आप किसी भी रिएक्शन को, मतलब किसी भी चीज को या, या फिर एल्कीन को, वहां पे हम लोगों ने एल्कीन्स के साथ इसको पढ़ा था, यहाँ पे हम लोग इस कंपाउंड के साथ पढ़ रहे हैं, ठीक है, बेंजीन के साथ। यहाँ पे ऑलरेडी डबल बॉन्ड्स होते हैं इसलिए, ठीक है, डबल बॉन्ड्स के केस में अगर हम एन बी एस के साथ रिएक्शन कराते हैं तो ब्रोमीन हमारा उस कार्बन पे लगता है जो कार्बन हमारा डबली बॉन्डेड कार्बन से डायरेक्टली अटैच्ड हो। जैसे ये डबली बॉन्डेड कार्बन है ये वाला, ठीक, अब इसके साथ जो कार्बन अटैच्ड है, ठीक है ना, उस कार्बन पे हमारा अटैचमेंट होगा ब्रोमीन का, जो कि यहाँ पे दिख रहा है। अब इसके केस में अगर हम लोग देखें तो भैया ये वाला कार्बन डबली बॉन्डेड, ये भी डबल बॉन्डेड, ये भी डबल बॉन्डेड, ये भी डबल बॉन्डेड, ये भी डबल बॉन्डेड, ये वाला भी डबल बॉन्डेड। भैया रिंग के अंदर तो सारे कार्बन डबल बॉन्डेड है। अब रिंग के बाहर की बात करते हैं, ये वाला कार्बन डबल बॉन्डेड, इसके पास वाला कार्बन ये, हाँ इस पे हो सकता है हमारा रेंज अटैचमेंट ब्रोमीन का, ठीक है ना, क्योंकि डबल बॉन्डेड कार्बन के जस्ट पास वाला कार्बन डायरेक्टली अटैच्ड कार्बन से हम लोग ब्रोमीन को अटैच कराते हैं, ठीक है। तो हमारा प्रोडक्ट क्या बनेगा, प्रोडक्ट हमारा बन जाएगा कुछ इस तरीके से, C H C H three और यहाँ पे ब्रोमीन हमारा अटैच हो जाएगा आके, this is our bromine, ठीक है। इतनी चीज क्लियर हो रही, ये हमारा ब्रोमीन लग गया आके, तो ये हमारा क्या बन गया, बेंजाइल बेंजाइल ब्रोमाइड, ठीक है, बेंजाइल ब्रोमाइड हमारा फॉर्म हो गया, ठीक। अब एन बी एस से अगर आप रिएक्शन कराएंगे किसी भी केस में, डबल बॉन्डेड वाले कार्बन्स के पास वाला जो कार्बन होगा, डबल बॉन्डेड कार्बन से डायरेक्टली अटैच जो कार्बन होगा उस पर हमारा ब्रोमीन लग जाएगा जाके, ठीक। अब ब्रोमीन तो लग गया, यहाँ का जो हाइड्रोजन है, यहाँ का जो हाइड्रोजन है, ठीक, वो हाइड्रोजन हमारा इस ब्रोमीन की जगह पे लग जाता है आके, इस ब्रोमीन की जगह पे लग जाता है आके, और ये हमारा क्या बन जाता है, सक्सीनीमाइड, सिर्फ और सिर्फ सक्सीनीमाइड, ठीक है। वो हमारा क्या था, ब्रोमोसक्सीनिमाइड, एन ब्रोमोसक्सीनिमाइड, ये हमारा क्या है, सक्सीनिमाइड, ठीक है। इतनी चीज क्लियर हुई, ठीक है। ये आप लोग नोट में डाल लीजिएगा ये रिएक्शंस आप, ठीक है, नोट, ये हमारा पहला पॉइंट हो गया नोट का, ठीक। इतनी चीज क्लियर हो गई एन बी एस के साथ रिएक्शन, ओके, ठीक है। अब नोट का सेकंड पॉइंट देखो, नोट का सेकंड पॉइंट देखो क्या होगा। अगर हम लोग इसका Direct Halogenation कराते हैं और हीट और एच न्यू यानी presence of sunlight, direct halogenation कराएंगे तो हमारे प्रोडक्ट क्या फॉर्म होंगे, क्लोरीन, Direct Halogenation करा रहे हैं हम लोग तो भैया यहाँ पे क्लोरीन लग जाएगा और एक और प्रोडक्ट बनेगा जो कि होगा C H two C L. ये क्यों? क्योंकि हमारा जो Direct Halogenation है वो इस केस में रिंग के अंदर नहीं होगा, रिंग के अंदर नहीं होगा, रिंग के ऊपर जो भी हमारा लगा हुआ है अलग से ग्रुप, उस पे हमारा हेलोजिनेशन होगा। समझ आ रही बात? तो हमारा दोनों तरफ हेलोजिनेशन हो सकता था, इस वाले कार्बन पे भी और इस, इस वाले कार्बन पे भी। अब स्टेबल जो कौन ज्यादा है उसकी बात अलग की है, वो बात अलग की है जो स्टेबल है ज्यादा, स्टेबल ये वाला ज्यादा होगा, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे क्लोरीन है, इलेक्ट्रोनिगेटिव है, इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, इधर से इलेक्ट्रॉन मिलेंगे, इधर से इलेक्ट्रॉन खींचे जाएंगे, ठीक है, इधर से इलेक्ट्रॉन मिलेंगे। अब यहाँ से इलेक्ट्रॉन खींचे जा रहे हैं और इधर से भी इलेक्ट्रॉन खींचे जा रहे हैं, तो ये अनस्टेबल हो जाएगा, ये ज्यादा स्टेबल है as compare to this, as compare to that compound, ठीक है ना। स्टेबिलिटी अनस्टेबिलिटी की बात अलग की है, ठीक है, बट ये दोनों हमारे जो प्रोडक्ट हैं वो फॉर्म होंगे इस केस में। ठीक, इतनी चीज क्लियर हुई, इतनी चीज क्लियर हो गई। तो चलो भाई पॉइंट डालो note number three. Note number three क्या होगा? नोट नंबर थ्री, दो सौ का लगवा दिया, पांच सौ का लगवा दिया, अब डालो दो हज़ार का note. Note number three, chlorine bromine की तो बात हो गई भैया, आयोडीन की बात नहीं हुई। अगर हम लोग आयोडीन से रिएक्शन कराते हैं इसका, ठीक है, आयोडीन से रिएक्शन कराते हैं बेंजीन का, तो क्या होगा? जो मैंने कहा था पहले ही, कोई भी लुईस एसिड की प्रेजेंस में, ठीक है, तो यहां पे होगा क्या कि आयोडोबेंजीन बनेगा, एज यूजुअल आयोडोबेंजीन बनेगा और हमारा एच I बनेगा। बट यहां पे एक कंट्रास्टिंग पॉइंट है जो बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉइंट है बेसिकली, जो बहुत ही हम लोगों को ध्यान रखना है कि भैया ये जो एच I है हमारा, ये जो हमारा एच I है, ये है हमारा strong reducing agent, strong reducing agent है, ये स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है। तो ये क्या करेगा, जैसे ही एच I form होगा, ये हमारे जो आयोडोबेंजीन है इसको दोबारा रिड्यूस करके हमारा बेंजीन में कन्वर्ट कर देगा। तो ये भैया रिवर्सिबल रिएक्शन हो जाएगी, it is gonna be reversible reaction. लेकिन अगर हमको ये प्रोडक्ट चाहिए, ये प्रोडक्ट चाहिए, हम लोगों को इस प्रोडक्ट पे रिएक्शन रोकनी है, तो हम लोगों को क्या करना होगा, we have to take, we should take, we should take a strong oxidizing agent, oxidizing agent. तो रिएक्शन किस तरीके से प्रोसीड होगी, देखो ये जो है हमारा बेंजीन, ठीक है, सॉरी बेंजीन, ये रिएक्ट करेगा आई टू के साथ, और इसकी जगह पे हम लोग स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ले लें, कुछ भी ले सकते हैं, जैसे कंसंट्रेटेड एच एन ओ three हो गया, ठीक है, और एच आई ओ फोर हो गया, या फिर नेसेंट ऑक्सीजन ले लो आप लोग, ठीक है, कुछ भी स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। अब स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जब हम लोग ले लेंगे तो हमारा प्रोडक्ट आयोडोबेंजीन प्रिपेयर हो जाएगा। किस तरीके से? ये जो हमारा स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है ये क्या करेगा, ये हमारे इस एच I को ऑक्सीडाइज कर देगा, तो ये दोबारा रिएक्शन को बैकवर्ड पहुंचा ही नहीं पाएगा। इसमें से जो एच आई माइनस आयन है ना, I minus ion, H plus I minus ion, उसको ये लोग ऑक्सीडाइज करके अपने साथ लिए जाते हैं, समझ रहे हो? उसको ये लोग ऑक्सीडाइज कर लेते हैं और उससे कहते हैं भैया चलो हमारे साथ, कोई काम नहीं तुम्हारा यहाँ पे, भागो यहाँ से, इसको बने रहने दो, ठीक है ना, डिस्टर्ब ना करो ज्यादा, ठीक। तो ये रिएक्शन इस तरीके से प्रोसीड होती है। अगर आपको आयोडो एरीन बनाना है, आयोडो बेंजीन की फॉर्मेशन करनी है, तो आयोडी आयोडो बेंजीन की फॉर्मेशन करने के लिए आपको यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लेना ही पड़ेगा। अगर आप नहीं लोगे और सिर्फ लुईस एसिड की प्रेजेंस में अगर आप रिएक्शन कराते हो तो वो आपके रिएक्शन दोबारा बैकवर्ड दे देगा, आपका फिर से बेंजीन बन जाएगा। आप जो प्रोडक्ट चाहते हो कि हमारा आयोडो बेंजीन निकल के आए, वो यहाँ पे पॉसिबल नहीं हो पाएगा अगर आप लोग यहाँ पे कोई strong reduce strong oxidising agent नहीं लेते हो, ठीक है। इतनी चीज क्लियर हो गई, इतनी चीज क्लियर हो गई। तो भैया बात हो गई क्लोरो क्लोरीन की, ब्रोमीन की, आयोडीन की भी बात कर ली, लेकिन फ्लोरीन की बात हम लोग क्यों कर क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि भैया इस जो मेथड है हमारा, ये जो मेथड है हमारा जो मैंने बताया था electrophilic aromatic substitution reaction, वो हमारा फ्लोरो एल्कीन को फ्लोरोएरीन को फॉर्म नहीं करता है। तो फोर्थ पॉइंट डाल लो, फोर्थ पॉइंट डाल लो, पांच हजार का नोट निकला नहीं है, अगर निकल निकलेगा तो लगा लेना, ठीक। फोर्थ पॉइंट नोट के अंदर, fluoroarenes fluoroarenes are not found by this method, ठीक। इतनी चीज क्लियर हो गई कि फ्लोरोएरीन्स हमारा इस मेथड से प्रिपेयर नहीं होते हैं, ठीक। इतनी चीजें क्लियर हो गई, ओके, ठीक है। तो भैया इतनी चीजें I hope आपको क्लियर हो गई होंगी। तो आज का लेक्चर काफी बड़ा हो गया है, ठीक है। जो नेक्स्ट मेथड है हमारा फ्लोरो haloarenes को प्रिपेयर करने का, वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे, नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। आज का लेक्चर खत्म करते हैं, आज की सेवाएं समाप्त। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट लेक्चर नेक्स्ट वीडियो में, और जिसमें हम लोग फर्दर haloarenes की प्रिपरेशन करेंगे बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट के साथ, ओके। तब तक के लिए be positive, be motivated, keep smiling. जय हिंद।